सो स्टूडेंट्स, यहाँ पे एक और स्टेट ने अपनी NEET की 85% स्टेट कोटा की counselling जो है वो यहाँ पे स्टार्ट कर दी है। इसके बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे, तो वीडियो को आप लोग एंड तक ज़रूर देखिएगा। लेकिन वीडियो शुरू होने से पहले एक छोटी सी जानकारी आपके साथ शेयर करना चाहूँगा।
8400400400, जी हाँ, इस व्हाट्सएप नंबर को आप लोग याद कर लीजिए, क्योंकि आपके मैथमेटिक्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के जो भी डाउट होंगे उन डाउट का इंस्टेंट Video Solution आपको प्रोवाइड किया जाएगा आपके व्हाट्सएप के द्वारा। आपको बस Doubtnut का ये नंबर 8400400400 को व्हाट्सएप पे ऐड करना है, जिसके बाद चैट सेक्शन को आप ओपन कीजिए और आपके जिस भी क्वेश्चन में डाउट है उस क्वेश्चन की photo खींचिए, क्वेश्चन को crop कीजिए और आप यहाँ पे send कर दीजिए। तुरंत 5 second में Video Solution मिलेगा for class six to twelfth, IIT, JEE, NEET, CBSE and other state board के स्टूडेंट्स के लिए। तो जी हाँ, आपको किस बात का वेट है, आप लोग 8400400400 नंबर को सेव कीजिए और अपने सारे डाउट को आउट कीजिए। Link in description.
So students, बात करेंगे Meghalaya स्टेट के बारे में, तो यहाँ पे 85% स्टेट quota counselling के लिए जो रजिस्ट्रेशन है वो यहाँ पे स्टार्ट कर दिए गए हैं, जिसकी डेट मैं आपको बता देता हूँ। ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ द नवंबर से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट है, जो कि आपके फिफ्टींथ ऑफ द दिसंबर तक जो है वो आपके रजिस्ट्रेशन चलेंगे। सारी डिटेल्स के लिए आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट www.meghealth.gov.in पर विजिट कर सकते हैं। साथ ही साथ ये पूरी डिटेल्स एक शॉर्ट आर्टिकल में हमने अपनी वेबसाइट ISPNEET dot com पर पब्लिश कर रखी है, तो आप वहाँ पर जाके भी चेक कर सकते हैं। सबसे पहले बात करें तो यहाँ पे M B B S, B D S, B H M S, B A M S और B A S L P courses के लिए स्टेट कोटा में जो है वो आपके यहाँ पे मेडिकल इंस्टीट्यूट में एडमिशन के लिए NEET के द्वारा जो आपके यहाँ पे रजिस्ट्रेशन जो है वो स्टार्ट हो चुके हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि बी ए एस एल पी को भी ऐड किया गया। अदर अदर स्टेट में मैंने बताया था कि 85% स्टेट कोटा के अंदर कुछ और कोर्सेज भी जो है वो यहाँ पे आते हैं। कई स्टेट बी फार्मा, वेटनरी या फिर बात करें यहाँ पे बी एस सी नर्सिंग को भी इस ईयर से इसमें ऐड कर रहे हैं। बात करें सबसे ज़्यादा ध्यान देने वाली बात है इस पे एलिजिबिलिटी के लिए। एलिजिबिलिटी के रिगार्डिंग इन्होंने पूरा एक पूरा नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया, जिसमें क्लियरली एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को यहाँ पे मेंशन किया हुआ है कि सबसे ज़्यादा कौन से कैंडिडेट जो हैं वो यहाँ पे एलिजिबल होंगे, कैसे कैंडिडेट्स एलिजिबल होंगे। सबसे पहले बात करें application form without NEET U G result will not be considered. सबसे पहली बात है तो आपको यहाँ पे NEET क्वालिफाइड स्टूडेंट जो है वो यहाँ पे होने चाहिए। एक पॉइंट यहाँ पे और दिया गया है कि स्टूडेंट जो है वो मेडिकली फिट यहाँ पे होने चाहिए। तो ये दोनों चीज़ें आप यहाँ पे ज़रूर रखिएगा। मैं आपको एक चीज़ यहाँ पे और बता देता हूँ कि यहाँ पे जो आपकी ये डेट्स हैं, इन्हीं डेट्स के अंडर में आपको जो है वो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करने हैं। अगर आपकी ये डेट्स चली जाती हैं तो इस डेट के बाद अगर डेट एक्सटेंड नहीं की जाती है तो आपका यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो अब यहाँ पे एक्सेप्टेड नहीं होगा। तो जो भी कैंडिडेट्स Meghalaya स्टेट से यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो वो आप लोग अपने फिफ्टीन सॉरी आप लोग यहाँ पे ज़रूर फिफ्टीन दिसंबर के पहले पहले तक रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा। लास्ट डे का आप लोग रस ना रखें। सबसे पहले बात करें कि यहाँ पे जो इंडिजिनस इनहेबिटेंट्स या फिर permanent resident of the state हैं और जिन्होंने ten plus two recognise university से पास कर रखा है या फिर बोर्ड से पास कर रखा है, जिनके subject physics, chemistry, biology, botany और जिन्होंने NEET 2021 जो है वो क्वालिफाइड हैं, वो कैंडिडेट्स इसके लिए एलिजिबल हैं।
अगर बात करें कि जो परमानेंट रेसिडेंट सर्टिफिकेट, तो अगर सबसे पहले यहाँ पे दो पॉइंट इन्होंने मेंशन किए हुए हैं कि children of the employee of central government, other state government who are deputed into the Meghalaya. Means अगर आप सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉय हैं, जैसे आपके पेरेंट्स और आप लोग यहाँ पे Meghalaya में ड्यूटी है आपकी, या फिर अदर स्टेट या फिर यूनियन टेरिटरी के गवर्नमेंट में जॉब है और आपकी यहाँ पे Meghalaya में ड्यूटी है, तो आप यहाँ पे भर सकते हैं। बात करें children of employee of the central government, all India services of other state posted and having the headquarter within the Meghalaya will also be eligible to apply. लेकिन उनको जो कंडीशन नंबर फर्स्ट है वो कंडीशन नंबर फर्स्ट जो है ये वाली आपको फुलफिल यहाँ पे करनी होगी। मीन्स अगर आप NEET क्वालिफाई नहीं होंगे, लेकिन अगर आप यहाँ पे सेकंड और थर्ड कंडीशन को फुलफिल कर रहे हैं तो भी आप इसके लिए यहाँ पे एलिजिबल नहीं होंगे। एज के रिलैक्सेशन की बात करें तो यहाँ पे जो NEET में जो आपका एज रिलैक्सेशन था वही सेम चीज़ को यहाँ पे रखा गया है। फर्दर बात करें कि selection of the candidates who are otherwise medically fit and eligible made purely basis on the merit of the counselling, तो आपको यहाँ पे जो है वो NEET के हिसाब से अगर आप क्वालिफाई हैं तो आपका यहाँ पे सिलेक्शन हो जाएगा। रिजर्वेशन पॉलिसी की बात करें तो जैसे कि स्टेट की रिजर्वेशन पॉलिसी, वो स्टेट की रिजर्वेशन पॉलिसी कुछ उसी प्रकार से यहाँ पर रहेगी। स्क्रीनिंग टेस्ट के बाद जो है वो वेबसाइट पे स्टूडेंट्स की रिजल्ट जो है वो लिस्ट जो है डिक्लेयर की जाएगी। स्क्रीनिंग की रिजल्ट की जो स्क्रीनिंग टेस्ट की जो रिजल्ट वगैरह जो है वो आपकी बाद में यहाँ पर बताई जाएगी। तो आप इस पूरे नोटिफिकेशन को क्लियरली देख सकते हैं। आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट अभी ये है कि आपको रजिस्ट्रेशन यहाँ पे कर लेने हैं। फर्दर का जैसे शेड्यूल आएगा हम आपको बता देंगे। साथ ही साथ स्टूडेंट्स हर एक स्टेट के 85% स्टेट quota counselling के रिगार्डिंग सारी अपडेट्स हम आपको देते रहते हैं, तो उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Thank you.